नमस्कार दोस्तों, आपने मेरे पीछे जो टैंक है, इसे आप लोगों ने पसंद किया, इसलिए सब का शुक्रिया, आज हम इस टैंक में फिश डालने वाले हैं, तो मैंने फिश शॉप से लोकल एक्वेरियम से एंजल फिश लाई हुए, तो चलिए शुरू करते हैं, जैसे कि आप देखी करते, मैंने 5 पेर टकसीडो ब्लाक एंजल फिश लाई हुई है, तो हब हम इस बैक को ऐसे ही एक्वेरियम में रखेंगे 15 मिनिट के लिए, इससे क्या होँगा, क्या पानी, बैक का पानी और एक्वेरियम का पानी का टेंपरिचर एक होगा, यह हम इसे ड ड्रिप सिष्टीम यानि यह क्या होती है, पहले हम इस बकेट लेंगे और इस बकेट में फिश पूरी की पूरी पानी के साथ दाल देंगे, जैसे कि आप देख सकते हो, मैंने पाचों की पाच पेर बकेट में डाल दिये, अब हम जो अपन टैंक में ऑक्सिजिन पाइप यूज करते हैं, वो लेंगे, तो जैसे कि आप देख रहे हैं, ऑक्सिजिन का पाइप लिए हुआ है, अब हम इस से पानी ये बकेट में डालेंगे, इससे एक चीज होंगी, पानी का टेंप्रेशर भी एक हो जाएंगा, और दोनों पानी का पैरामिटर लगबख एक जैसा होनी के लिए मुदद हो जाएंगी, एक्चुली, कोई-कोई बैग डीप करके रखता है, दोनों का प्रोसेस एक ही है, दोनों को टाइम भी उतना लगता है, मगर ये मेरे ही सबसे सबसे अच्छा और इजी टाइम है, और बाइद अवे, ये मेरी बेटी ये पलग, जो मुझे हिल्प कर रही है, ये पकड़ा अब इसमें, और आप सोच रहे होंगो कि अभी कितने देर ये करने का है, जब भी हम बैग का पानी डालेंगे, उससे थोड़ा ज़्यादा पानी ये डालने का है अपने को, इससे लगबख 10 मिनिट टक आपको ऐसा करना है, और हाँ, कभी भी याद रखे, जब भी आप कोई भी फिश लेके आते हो, एक्वेरियम से, तो वो बैग के पानी के साथ फिश कभी नहीं डालना है, सिर्फ फिश डालनी है, बहुत जन क्या करते है, पानी के साथ फिश डालते है, उससे क्या हो जाता है, कभी कभी कोई अल कभी भी नहीं फिश लाने के बाद स्रिफ फिश ही टैंक में छोड़ना है पानी के साथ छोड़ना नहीं है तो अब हम लगबग 10 मिनिट तक यह ड्रिपिंग सिस्टिंग चालू रखेंगे और आपको यह टैंक का पूरा सेटप देखना हो तो लिंक जहाँ पे उपर आय बोटन में आ जाएंगी तो आप देख लेना और आपको ये टैंक पसंद आया तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो और सब्सक्राइब करने के बार बाजी वाला बेल का आईकॉन का बटन दबाना कभी मत भूलिए इससे क्या होगा जल्बी में कोई नया वीडियो अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको डाइरेक्ट मिल जाएगा तो चलिए अब हम इसमें फिल्ड डालेंगे, फिल्ड डालने में मेरी हिल्ड, मेरी बेटी पलग करेंगी मैं आपको निकाल के देतो आप डालओं आपको पूरा पानी के अंदर एक आपको पहार में रखते अंदर वाच्चिकरी केसे, इसको वेशा अंदर निकालो एक एक और डालो हाँ दो आने दो कुछ ने आता, में डालो, आप देखो फिर चलिए आपको पूंग कि ये लुसमें लुटे लुटे और ये लुटे तो इस तरह हमने पाचो की पाच पेफ फिश इसमें डाल दिये आप देख सकते हैं ये अभी फिलाल एक ही जगे पे रहेंगी एंजल फिश का एक काम अच्छा है कि ये पूरे गुरूप के साथ गूमती है ये देखो अभी मैं लाइट बन करने जा रहा हूँ ये लिखिए और मेरा अगला वीडियो मैंने एक पीछे वीडियो डाला था Salt Water Tank का मेरा मगर मुझे बहुत जैनोंने कहा करे आप सेट अप रिखाईए तो मेरा अगला वीडियो Salt Water Tank का पूरा सेट अप रहेंगा तो प्लीज सब्सक्रेब कीजिए और आप मेरे FaceTanker View enjoy कीजिए जाँ एकप करता हैं झाल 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 झाल